हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे gulabjamun की रेसिपी। ये gulabjamun सूजी से बनाया है। सूजी के gulabjamun बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, एकदम मुँह में घुल जाने जैसे बने हैं और अंदर तक चाशनी से ये भरी हुई है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे गैस पे एक पैन चढ़ाएँगे और इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। घी जब गर्म हो जाए अच्छे से तो इसे पैन में फैला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो cup दूध। ये दूध पहले से उबला हुआ है, इसलिए हम इसे उबालेंगे नहीं, सिर्फ गरम करेंगे। दूध को यहाँ पे अच्छे से गरम कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे सूजी। एक cup बारीक वाली सूजी ली है, इसे दूध में डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। तुरंत ही सारा दूध सूजी सोख लेगी और ये गाढ़ा होने लगेगा। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे मिक्स करते हुए भूनते रहेंगे। इसे तब तक भुनेंगे जब तक ये डो जैसा बन जाए। धीरे धीरे ये देखिए कैसे गाढ़ा होने लग रहा है। तीन से चार मिनट में ही ये डो जैसा बन जाएगा। और ये देखिए, हम इसे लगातार चलाते हुए मिक्स कर रहे हैं। तुरंत ही ये डो जैसा बन गया है और पैन छोड़ने लग रहा है, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। अब इस समय गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे अलग बड़े बर्तन में निकाल लेंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा परात लिया है। सूजी के डो को परात में डाल के चम्मच से या फिर स्पैचुला से इसे फैला लेंगे, जिससे कि ये जल्दी से ठंडा हो जाएगा। अभी ये बहुत गर्म है, तो इस तरह से मैंने इसे फैला लिया है। जब तक ये ठंडा होता है हम चाशनी बना के तैयार कर लेते हैं। gulabjamun की चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे एक पतीला लिया है। इसमें डालेंगे दो cup चीनी। चीनी में ऐड करेंगे दो cup पानी और अब हम इसे पकाएँगे। gulabjamun की चाशनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होती है, ना ही एक तार वाली या दो तार वाली होती है। बस हम इसे इतना पकाएँगे कि चीनी अच्छे से पानी में घुल जाए। ये देखिए, चीनी अच्छे से पिघल चुकी है, थोड़ा सा और पका लेते हैं।
तो इसका जो टेक्सचर होगा, जैसा तेल होता है वैसा चिकना हो जाएगा। तो ये देखिए, अभी इसमें चिकनापन आने लग रहा है तो बस चाशनी बन चुकी है, गैस बंद कर देते हैं। यहाँ पे हमारा डो भी ठंडा हो गया है अच्छे से। इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टेबल स्पून इलायची पाउडर, एक टेबल स्पून पिसी हुई चीनी, चुटकी भर baking soda, थोड़ा सा इसमें पानी डाल देते हैं। और अब हम सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए एकदम सॉफ्ट डो बना के तैयार कर लेंगे। हाथ से ऐसे मसलते हुए मिक्स करेंगे ताकि ये एकदम चिकना हो जाए। और यहाँ पे डो बन चुका है, ये देखिए। अब हम इसके gulabjamun बॉल्स बना के तैयार कर लेंगे। इसके लिए एक छोटे से नींबू के साइज़ के आकार का डो लेंगे और इसे हाथ पे एकदम अच्छे से चिकना करते हुए गोल करेंगे। बिल्कुल अच्छे से गोल करना है, दरारें बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए, नहीं तो ये तलते समय फट जाएँगे। एक एक करके सारे gulabjamun बॉल्स बना के यहाँ पे तैयार कर लिए हैं, ये देखिए। अब हम इन्हें तलेंगे। gulabjamun तलने के लिए तेल यहाँ पे अच्छा गर्म हो चुका है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए, गैस का फ्लेम लो कर लेंगे और एक एक करके ये gulabjamun बॉल्स तेल में डालेंगे। सावधानी से डालेंगे, तेल गर्म है तो यहाँ पे एक एक करके सारे इसमें डाल देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भरना है, जितना एक बार में कढ़ाई में आ सके उतना ही डालेंगे। अब हम इसे इसी तरह से छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और एक से डेढ़ मिनट तक हम इसे ऐसे ही बिना मूव किए हुए, बिना चलाए हुए ऐसे ही सिकने देंगे। अब आप देखेंगे कि जैसे जैसे ये सिकता जाएगा, ये तेल के ऊपर आने लगेगा। तो धीरे धीरे से आप देखिए किनारे से ये हल्का होने लग रहा है और तेल के ऊपर आ रहा है। इसी तरह से एक एक करके सारे बॉल्स तेल के ऊपर आ जाएँगे और इसके बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे सेकने देंगे। तो ये देखिए सारे बॉल्स ऊपर आ गए हैं। अब इन gulabjamun बॉल्स को हम सेकने देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे ताकि ये अंदर तक अच्छे से सिके और चम्मच से हल्का हल्का तेल को घुमाते रहेंगे। तेल को हिलाते रहेंगे जिससे कि ये gulabjamun घूमते हुए सभी तरफ़ से अच्छे से सिक्के और अच्छा सा इनका डार्क गोल्डन ब्राउन कलर आ जाने तक हम इसे सेकेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इनका कलर ये देखिए चेंज होने लग रहा है।
तेल में चम्मच चलाते रहेंगे ताकि सभी तरफ से एक समान सिके। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। आप अगर इससे ज़्यादा डार्क चाहते हैं तो थोड़ा सा और सेक लें। अब जो चाशनी हमने बना के रखी थी उसमें इसे डालेंगे। चाशनी थोड़ी ठंडी हो चुकी थी इसलिए मैंने इसे थोड़ा सा गर्म कर लिया है, क्योंकि gulabjamun को हमेशा गर्म चाशनी में डालना चाहिए, जिससे कि ये बहुत ही जल्दी चाशनी सोक कर लेगी। अब एक बैच जब तक चाशनी सोक कर रहा है gulabjamun, तब तक हम दूसरा बैच बना के तैयार कर लेते हैं। तो इसी तरह से जब तेल गर्म हो जाए, गैस का फ्लेम लो कर लेंगे और एक एक करके सावधानी से तेल में ये gulabjamun बॉल्स डालेंगे और इन्हें अच्छे से सेक लेंगे। तो थोड़ी देर तक हम इसे ऐसे ही सिकने देते हैं ताकि ये सब तेल के ऊपर आ जाए और जैसे ही सब तेल के ऊपर आने लग जाएंगे, गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और चम्मच से तेल को हिलाते रहेंगे और एक समान ये सभी तरफ से सिक जाए तो इसे तेल में से निकाल के तुरंत ही चाशनी में डालेंगे। तो अब हम इसे चम्मच से घुमाते हुए सिकाएंगे ताकि ये सभी तरफ से सिक जाए। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है ताकि अंदर तक भी अच्छे से पकना चाहिए ये gulabjamun. अब हम इसे तेल में से निकाल के चाशनी में डालेंगे। तो जो पहले डाला था हमने चाशनी में, वो देखिए थोड़े से भारी हो गए हैं चाशनी भरने की वजह से। अब हम इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं और दो घंटे के बाद हम इसे देखेंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे से gulabjamun बनके तैयार हुए हैं। सभी gulabjamun अच्छे से चाशनी के अंदर तक भर गए हैं और बहुत ही सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाले सूजी से बने हुए gulabjamun बनके तैयार हुए हैं। मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। एकदम सॉफ्ट, एकदम जालीदार हैं, मुंह में जाते ही घुल जाएंगे, चाशनी अंदर तक भर चुकी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।